पुछ सुनना नी चाहते हैं, कुछ सबजना नी चाहते हैं, भगवान के पुछे चोड़े। जुन्दगी जेल में ही कटे, या कानून की ऐसी धाराएं, इन पर लगे की इन्हें फासी नसीव हो। जी हाँ, इन दरिंदे दोस्तों ने ना सिर्फ एक मासूम सी यूती को अपने जाव में फासा, बल्कि एक ने उसके साथ जबरन विवाह किया, और दूजे से भी सारीरिक समन स्थापित करने के लिए मजबूर किया। जब यूती नहीं मानी तो समुदाय विशे से जुड़ा, दूसरा शक्स उसे बहला फुसला कर अजमें ले जाना चाहता था। लेकिन रास्ते में ही एन वक्त पर यूती ने अनहोनी को भाप लिया और बाइक से उतर कर मोके से भाग गई और सीधे पुलिस की शरन में जा पहुंची। वही इस पूरी कहानी से परदा उठ गया। सोची अगर यूती आरोपी के साथ चली जाती तो शायद केला फिल्म जैसी जिन्दगी इस यूती की हो सकती तो। पेश है हमारी खाक पेशकस दरिंदों ने शर्मसार कर दी दोस्ती एक ने शादी कर दुल्हन दूसरे को सोग तो। यह कहानी है उदैपूर की एक मजबूर यूती की जो करीब तीन साल पहले अपने भविश्य को उच्वल बनाने के लिए कंप्यूटर की सिक्षा चाहती थी और देवाली स्थित्य का इस कंप्यूटर पर R.S.C.I.T. का कोर्स करनी लगी। लेकिन यहां पर कोचिंग गुरू नहीं हवस का पुजारी वैठा था। कुरुप से दिखने वाले इस वहशी का नाम अशोक कुमावत है जिसकी नियत शुरू से ही यूती के प्रती अच्छी नहीं थी। वह यूती की सिक्षा की भूख नहीं मिटा कर अपनी हवस की भूख मिटा रा चाहता था। इस बीच उसका एक साथी इमरान जो पेशे से पेंटर है उससे भी अशोक ने यूती का परीचे करवाया या यू कहें कि घिनोना कृत्ते दोनों दोस्त मिलकर करना चाहते थे। अशोक ने यूती को फसाने के लिए उस समय जतन किया जब वह नाबालिक थी। वही कुछ माँ बाद अशोक के काईस कंप्यूटर पर टोने टोटके करने वाले आते हैं और ऐसा मंत्र फूखते हैं कि खुबसूरत यूती बदसूरत अशोक के मोह पाश में फसकर पूरी त सिवा कुछ दिखाई नहीं देता तभी अशोक कुमावत यूती से शादी की पेशकस करता है तभी यूती आरोपी की बदसूरती और दूग उनी उम्र को भोलकर अपनी सहमती दे देती हैं ऐसा करने पर यूती के परिवार पर मानो पहार तूट पड़ता है और शादी की पात पता चलने और बदनामी के डर से मजबूर हुआ परिवार भी सहमती दे देता है अब यूती अशोक कुमावत को अपना पती पर मेश्वर मान कर नई जिन्दगी जीना शुरू कर देती है लेकिन अशोक के नियत तो कुछ और ही थी वह आई दिन यूती के साथ मारपी तो नहीं कर सकता इसकी शिकायत कई बार महिला थाने तक भी पहुची लेकिन अशोक की जातियों से यूती को निजात नहीं मिले कुछ समय बाद जब अशोक का मन यूती से भर कया तो उसने यह कहकर उसे छोड़ दिया कि अलग-अलग लड़कियों से संबंध बनाना उसका पेशा है और उसे भी पत्ती सिर्फ इसलिए बनाया था कि वह अपनी हवस मिटाना चाहता था यहसुन यूती के पैरो तले मानो जमेन खेशक गई हो वह कुछ समझ पाती इससे पहले ही अशोक ने अपने दोस्त इमरान के साथ रहने की बात अपनी ही पत्ती से कह डाली वह यूती को अपने दोस्त के साथ हम बिस्तर करवाना चाहता था और इसलिए उसे मजबूर भी कर रहा था दिनांक 30 जूम 2014 को एक 22 वरसी यूती में थाने मां के रिपोर्ट दी कि उसको कोई भगा कर ले जा रहा है और उसके साथ काफी आतना है और उसको परशानी में डाल रहा है ऐसे सुर्थ में उससे एक रिपोर्ट प्राप करने के बाद हम संदान किया तो यह ज्यात आया कि दो वश्पुर्प ये यूती डूंदरपुर निवासी हैं जो यहां उध्यपुर में पढ़ाई के लिए आय थी और यहां पर एक कंप्यूटर सेंटर पे ट्रेनिंग के ल ..... इन दोनों ने उससे था की यह सब करने के बाद में अशोक कुमावत के साथ उसके सात रहने के लिए और उसके साथ काफ़ी ईसस्ट are इसे दर्मियान यूवती काफी परिशान भी हो गई थी, तो उन्होंने वहां से उस घर को छोड़ करके, और क्योंकि महाबाप ने भी प्रेविभात अमने के करण उस यूवती को छोड़ दिया था, तो यूवती के पास जाने के लिए को जगह नहीं थी, तो उसने अपने ए कहना, क्या कुल पती ऐसा कर सकता है, अशोप तो वास्विक्ता में पती कहलाने के लायक भी नहीं है, और लायक तो उसका दोस्त इमरान भी नहीं है, जो भाबी जैसी यूवती पर गलक नजल डालता है, उस यूवती से बड़ी तो इमरान की बेटी है, आगे की कहानी और भी हरान करने वाली है, पती असोप से मिले इतने बड़े धोखे के बाद यूवती बेसुध से रहने लगती है, अशोप के धोखे और इमरान से जबरन नाता जुडवाने वाली बात जब यूवती के परीजनों को पता चलती है, तो वह भी उससे नाता तोड़ देते हैं, यूवती पूरे शहर में अकेली हो जाती है, लेकिन इस बीट उसका परीच्वे एक समात से भी महिला से होता है, और वह अपनी पूरी कहानी जब उन्हें बताती है, तो महिला यूवती को अपने साथ ही रखती है, अशोप काफी कोशिस करता है, लेकिन इमरान पीछे लग रहता है, और यूवती के नए ठेकाने को भी ठून लिकालता है, हाला कि यूवती अपने फोन नंबर और आदी आईडी बदल लेती है, लेकिन शातीर इमरान उसकी दूसरी आईडी भी खोज निकालता है, और लगतार उसे मैसेज करके दबाव बनाता है, कि कपड़े लेक अधर आजा, नहीं तो जान से मार दूँगा, और सभी को बनाम कर दूँगा, यूवती इमरान की धंकी से बहुत ज़्यादा सहम जाती है, और एहले सुबा नीचे उतर कर उसकी बाइक पर बैठ जाती है, बाइक पर बैठते ही इमरान उसका बैग और मोबाइल अपने कब से मिले लेता है, और अजमेर ले जाने की बाग करता है, घबराई यूवती भुवाना चौराहे पर ही उतर जाती है, और भागते हुए एक राकीर के मोबाइल से महिला समाच से भी को पूरी कहानी बता देती है, रात में साथ में सोई यूवती को अच्छानक फोन पर घब करवाती है. तो देखा आपने किस तरह एक यूवती को महिला बनने से पहले ही मोचा गया, हवस की भूप मिठाई गई और मन भर जाने पर साथी को सोपते की गिनोनी खरकत हो गया, वही साथी भी कुछ कम नहीं निकला और शादी सुदा होते हुए भी फूल सी यूवती को अपने साथ रखना चाता था. और तो और इस तरह से दबा बना कर क्यों ले जाना चाता था, सोचिए अजमेर में उस यूवती के साथ क्या क्या हो सकता था. खेर यूवती की सज़ता, समासेवी महिला की मदद और सतर्क सुखेर पुलिस की वज़े से दोस्ती जैसे पवित्र रिष्टे को सर्मसार करने वाले दरिंदे आज सीख्चों के पीछे हैं. और हम उमीद करते हैं कि उन्हें ऐसे सजा मिले जिससे इस तरह की गटनाओं की पुंद्राबती सभी नहीं हो, नश्कार.